हलो दोस्तों मेरी जो आज की वीडियो को टॉपिक है वो टॉपिक है थ्रेड धागा दोस्तों हमारी जिंदगी में पीशो थ्रेड की बहुत ज़्यादा इंपोर्टन्स है एक धागे को बिनाने के लिए हमें कई फाइबर्स को जोटना पड़ता है और मेरे टेक्स्टेल फील्ड वाले जो फ्रेंड है उनसे बैतर इस परसेस को कोई नहीं जान सकता कि एक धागे को बिनाने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है वैसे ही आईटी फिल्ड में थ्रेड्स का मतलब होता है कि डिफरेंट पैरल अक्टिविटीस टू अचीव सेम को उनका सिग्निवकेंस भी वही रहता है कि अलग अलग जाग पर काम चल रहा होता है लेकिन गोल एक है तो डिफरेंट थ्रेड्स को मिलाके एक कोमन को है चाहे हमने कोई मनत मांगनी हो चाहे हमने एक त्रेड सेरेमेनी करनी हो चाहे रक्षा बंधन हो पी सो थ्रेड्स व रेली प्लेए वरी इंपोर्टन डोल इन अब लाइफ Thread is a symbol of purity, commitment हमारी life में अब रिष्टों की तरव लेके चलते हैं, अपनी रोजाना जिंदगी में लेके चलते हैं अगर अपनी रोजाना जिंदगी में देखेंगे तो रिष्टे क्या रहते हैं? रिष्टे दागी की डोरी की तरह होते हैं जिसमें joyness, trust, understanding, sacrifice ऐसे फूलों को पिरोके एक relationship बनता है और वो धागे को बहुत ही कस के बांग के रखना पड़ता है क्योंकि एक बार धागा तूटा तो रिष्टों में थोड़ी सी फीका बना दाता है तो दोस्तों एक और बहुत बहुत बहतरीन importance है इस दागे की जब भी आपको दागा बांगते हो यह आपको evil deeds से बचाता है आप गलत काम करने चाते हो तो यह दागा अगर है आपके साथ तो आपको indicate करता है आपको alert करता है कि जो भी आप करने चाहरे हो तो आपको किसी गलत काम करने से रोकता है तो दोस्तों इस वीडियो में एक simple message था कि हम लोगों को धागी की तरह जुड़के रहना है धागी की तरह वो रोल अजा करना है चाहे वो common goal के लिए हो चाहे वो रिष्टों को बांग के रखने के लिए हो चाहे हो एक commitment हो कि अच्छे रास्ते भी चलना है चाते जदे मैं एक share अर्ज करना चाहता हूं इस प्रेम की डोरी को उमर बर बांग के रखना ये कोई मामली धागा नहीं ये कोई मामली धागा नहीं नदर होती है कुछ लोगों की जिनको आता है इसको पर रखना Stay safe, stay happy and keep in touch. Thank you.